केंद्र का दावा आधार दुनिया की सबसे भरोसे मंद डिजीटल आईडी मोडीज की रिपोर्ट खारेच की रेटिंग एजनसी ने सुरक्षा गोपनियाता पर सवाल उठाए थे भारत सरकार ने ग्लोबल रेटिंग एजनसी मोडीज इन्वेस्टर्ट सर्विस की रिपोर् करते हुए आधार कार्ट को दुनिया का सबसे भरोसे मंद डिजीटल पहचान पत्र बताया है मोडीज इन्वेस्टर्ट ने आधार कार्ट से जुड़ी लोगों की सुरक्षा और गोपनियता पर चिंता जाहिर की थी सोमवार को इलेक्ट्रोनिक्स और आईटी मंत्राले न दरसल मोडीज ने अपनी रिपोर्ट में दावा किया है कि आधार का बायोमेट्रिक उन जगाहों पर काम नहीं करता जहांकि मौसम में नमी है आधार सिस्टम में गड़वडियों के कारण बायोमेट्रिक तकनीक का इस्तिमाल करना अविश्वस्णी है इस पर भारत सरकार क इलेक्ट्रोनिक्स और आईटी मंत्राले ने कहा कि मौडीज की रिपोर्ट में किसी तरह की डेटा या रिसर्च का हवाला नहीं दिया गया है तथ्यों का पदा लगाने का प्रयास भी नहीं किया गया इलेक्ट्रोनिक्स और आईटी मंत्राले ने बताया कि रिपोर्ट में आधार संख्या की जानकारी भी गलत दी गई है रिपोर्ट में एक मात्र संधर्व यूनिक आइडिन्टिफिकेशन ऑथोरिटी ओफ इंडिया UIDAI की वेबसाइट का है UIDAI की वेबसाइट पर आप तक जारी किये गई आधार की संख्या दी गई है जब की रिपोर्ट में गलत तरीके से इनकी संख्या 120 करोड बताई गई है